हर हर महादेव दोस्तों, आज का राशिफल, 24 मई दो हजार चोबीस, दिन शुक्रवार, मेश राशी, आज का दिन मेश राशी के जातकों के लिए लाभकारी रहने वाला है। आज आप कामकाज में चल रही परेशानी और उल्जन से निकलने में सफल होंगे। लेकिन इसके लिए जरूरी यह भी है कि अपनी सोच और समझ को सुधारने का प्रयास करें और जो भी निर्नैले उस पर गंभीरता से विचार करके निर्नैलें। आज आपको अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना होगा। आज तुलसी को नियमित जल अरपन करें और दीप दिखाएंगे तो। आपका दीन और भी ज़्यदा बहेतर होगा। शुभरंग होगा लाल। और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है। 93 प्रतीशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। वरिशब राशी आज का दिन वरिशब राशी के जात्वकों के लिए बहतरीन रहने वाला है। आज आपके काम की सराहना होगी और आप अपनी कार्यशैली से अपने वरिश्ठों को प्रभावित करने में सफर रहेंगे। आपके बॉस आपके काम की तारीफ कर सकते हैं। आपके निजी रिश्टों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। लोगों के साथ आपका मिलजोल बढ़ेगा और दोस्तों के साथ आपकी दोस्ती और मजबूत होगी। आज लक्षमी जी को खीर का भोग लगाएं तो आपका दीन और भी ज़्यदा बहेतर होगा। शुभरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है। 90 प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। मिथुन राशी मिथुन राशी वालों के लिए सितारे कहते हैं कि आपका दिन आज उल्जण और तनाव वाला रह सकता है। आज आपको अपने कामकाज में कई तरह की बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। आपको कुछ विपरीत स्थिती का सामना करना पड़ सकता है। आपको अपने कारियों में सफलता प्राप्त करने के लिए अपने विचारों और भावनाओं पर नियंत्रन रखना होगा आज आपके लिए सलाह है कि आज आप गायत्री मंत्र का जब करें तो आपका दीन और भी ज़्यदा बहेतर होगा शुभरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 88 प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है करक राशी करक राशी वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है आपको आज कार्यक्षेत्र में तरक्की और उन्नती का मौका मिलेगा कार्यक्षेत्र में आपके प्रभाव में वृद्धी होगी और आपको आज कुछ नया करने का मौका मिलेगा आपको अपने कार्यक्षेत्र में पूरे जोश और उत्साह से काम करने का मौका मिलेगा आज गणेश जी को लड़ू का भोग लगाएंगे तो आपका दीन और भी ज़्यदा बहेतर होगा शुभरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिन्ह राशी सिन्ह राशी के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा आपको अपनी मेहंत से बढ़कर भाग्य लाब दिलाएगा कोई सरकारी काम आज आपका बन सकता है आर्थिक मामलों में आज का दिन आपके पक्ष रहेगा आपको आज निवेश से भी फाइदा मिल सकता है नौकरी पेशा जातकों को आज अपने काम पर ध्यान देने की जरूरत पड़ सकती है आज सूर्य पुरान का पाठ करे और किसी गरीब लोगों को अन्न का दान करें तो आपका दीन और भी ज़्यदा बहेतर होगा शुभरंध होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्या राशी कन्या राशी वालों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा आपके सितारे बताते हैं कि आपको अपने निजी और व्यावसायक जीवन में कुछ उल्जन और कठिनाईयों का सामना करना पड़ सकता है ऐसे में आपके लिए जरूरी है कि आप धैर्य बनाये रखें और उतावलेपन में कोई भी फैसला लेने से बचें आपको अपने विचारों और भावनाओं पर नियंतरन रखने की जरूरत है आज गायतरी मंत्र का जाप करें तो आपका दीन और भी ज़्यदा बहेतर होगा शुभरंध होगा आस्मानी और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है बहेतर प्रतीशक उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है तुला राशी तुला राशी वालों के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहेगा आप अपने काम में सफल होंगे और आपका मूर भी अच्छा रहेगा आपको अपने वैवाहिक जीवन में जीवन साथी का पूरा साथ सहियोग मिलेगा किसी काम में आपको आज इनकी सलाह से आपको फायदा मिलेगा वैसे आज किसी पारिवारिक मुद्दों को लेकर आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है जिसका आप घर के बड़ों की मदद से हल निकाल पाएंगे आज किसी जरूरत मंद को खाने पीने की चीजों का दान करें तो आपका दीन और भी ज़्यदा बहेतर होगा शुभरंग होगा बादामी और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 78 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिष्चिक राशी व्रिष्चिक राशी वालों के लिए आज का दिन सुखद और लाभकारी रहेगा आज आपको लाइफ से धेर सारी खुशियां मिलेंगी आप अपने काम में सफल होंगे और अपने लक्षियों को प्राप्त करने के लिए किया गया आपका प्रयास आज सफल होगा आपको किसी नए प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी मिल सकता है अधिकारी वर्ग आज आपको सपोर्ट करेंगे आज भगवान गनेश की पूजा करें और 21 दूर्वा अर्पित करें तो आपका दीन और भी ज़्यदा बहेतर होगा शुभरंग होगा मरून और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 71 प्रतीशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी धनुराशी वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा आज आपको अपने कामकाज में ध्यान देने की जरूरत है किसी तकनीकी समस्या की वजह से आज आपको मानसिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है आज आपको अपने व्यापार में नए प्रोजेक्ट में निवेश करने से बचना चाहिए आज दुर्गा चालिसा का पाठ करेंगे तो आपका दीन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा केश्रिया और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है साथ प्रतीशत मध्यम धाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर राशी मकर राशी के जातकों के लिए आज का दिन कई मामलों में परेशानी और उल्जन देने वाला रह सकता है आज आपको कुछ अप्रत्याशित घटनाओं का सामना करना पड़ सकता है जिससे आपको मानसिक कष्ट हो सकता है आपको अपने काम में सावधान रहना होगा और अपने फैसले सोच समझ कर लेना होगा आपको अपने स्वास्थय पर भी ध्यान देना होगा आज श्रीकृष्ण चालिसा का पाठ करें और किसी निर्धन व्यक्ति को धन का दान करें तो आपका दीन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा कथई और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 68 प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्भराशी आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहने वाला है आपको आज भाग्य से पूरा सहयोग मिलेगा और कार्यक्षेत्र में आप तरक्की करेंगे अधिकारी वर्ग आज आपके काम से प्रभावित होंगे और आपके काम की सराहना भी करेंगे निजी रिष्टों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है आपको अपने निकट संबंधियों से सहयोग मिलेगा आज किसी जरूरत मंदों को चावल का दान करें तो आपका दीन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 74 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मीन राशी मीन राशी वालों के लिए आज शुक्रवार का दिन शुभ रहने वाला है आपको उन्नती के कई शांदार अफसर मिलने वाले हैं कुछ नए लोगों से आज आपका संपर्क और संबंध बन सकता है अगर आपकी शादी की बात चल रही है तो आज आपका रिष्टा तै हो सकता है आज शिवजी की पूजा करें और शिव मंतर का जब करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंध होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 89 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है